प्रधान मंत्री मोदी ने देश को अपने संबोधन में 20 लाग करोड के रहत पैकेज का एलान किया है। साथी पीए मोदी ने लॉकडाउन 4 की बात की और अर्थ व्यवस्था को आत्म निर्फर बनाने के मंत्र दिये। कि एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस्ट बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा। लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए। हम मास्क पहनेंगे दोगजदुरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे। इसलिए लोगडाउन का चौथा चरान लोगडाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा। कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूं। यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कडी के तौर पर काम करेगा। कि साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्व बैंक के फैसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब 20 लाग करोड रुपिय का है 20 लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब 10 प्रतिशत है समय ने हमें सिखाया है कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे लेकिन जब वहां के लोगोंने उनका इस्तमाल शुरू किया उनका प्रचार शुरू किया उनकी ब्राण्निंग की उन पर घर्ब किया तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है लोकल के लिए वोकल बनना है 21 वी सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को 130 करोड देशवाशों की प्रान सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारतवासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन पर्व भी होगा अब एक नई प्रान शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे ले करके हमें आगे बढ़ना है हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी पीपीई कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र बादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग पीपीई और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद पुर्वा है लेकिन ठकना हारना तूटना बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है हम पिछली सताब्दे से ही लगातार सुनते आये हैं कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले की दुनिया को वैस्षिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही हैं उसे भी हम दिन अंतर देख रहे हैं जब हम दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो यह हमारा सपना ही नहीं यह हम सभी की जिम्मेदारी भी है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है कि टीबी हो कूपोशन हो कि पोलियो हो भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वर्मिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल मानव जीदवगन को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उभार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ ही दुनिया में आज भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंशा होती है तो स्वाभाविक है हर भारती ये गर्वकरपा है आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लौज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्योक, गरह उद्योक, हमारे लगू मंजोले उद्योक, हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं देश के उस किसान के लिए हैं जो हर सिती हर मौसम में देश वास्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं जो इमानदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारतिय उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है हमारा सदियों का गवरवपुर्ण इतिहास रहा है भारत जब सम्रत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जखड़ गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पूर्वक कदम बढ़ा रहा है सात्यों आत्म निर्भर भारत की ये भगवे इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी पहला पीलर एकनोमी एक ऐसी एकनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकी कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इंफास्ट्रक्चर एक ऐसा इंफास्ट्रक्चर जो आदूनिक भारत की पहचान बनें तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकी 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी तांकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो तांकत है उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुरत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्त होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस ववस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारती ये गर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रति मेरी स्रद्धा को और भड़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूं याद करता हूं जब मैंने आपसे देश से खादी खरीदने का आगरे किया था ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वरकर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स तर पर पहुँच गई इतना ही नहीं उससे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रयास था लेकिन परणाम मिला बहुत अच्छा परणाम मिला जन्धमन आधार मोबाईल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक कर रहा है नई उंचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो कि रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरर और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्रक्टर समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्सीच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे कच भूकम के वो दिन देखे हैं देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल्प शक्ति है हम ठान लें तो कोई लक्ष और संभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महिने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दौरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुई है पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्ति हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूं इनी परिष्टितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति उनकी संयम शक्ति का भी दर्शन किया है हुँख खासकर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने थेला लगाने वाले पत्री अमान बेचने वाले हैं जो हमारे स्रमिक साती हैं जो घृष में काम करने वाले भाई बहने उन्होंने इस दोरां पंप बहुत कष्ठ जिले एं तपस्य किया है ज्याक किया है आर्थिक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशंसी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सुनिश्चित होगी